अब्सक्राइब करो MDRs प्रोडक्शन्स को और दबाओ इस घंटे को ताकि आप देख सके हमारा वीडियो सबसे पहले नमस्कार आप सभी को कर्टन्त दिवस की बधाई शुक कामना है और वर्ष 2019 के लिए पुरुसकार वितरण समाहरों में आप सभी का हार्दि स्वागत नई दिल्ली में देश के लिए अपना योगतान देने वालों को राश्पती पुरुसकार से सम्मानित किया जिसमें मत्र पुदेश की गुनाचिले के अपर करेक्टर श्री चंद्रकांत शांडलने को आटी ए का शत्रतिशत लक्षिप्राप्त करने के लिए सम्मानित किया गया झाल झाल अपर कलेक्टर श्री चंदरकान साडिल ने राक्ष्पती प्रुसकार पाकर पूरे सहर को आज गौरवाद पिल कर दिया श्री शांडिल ने पिछले देरा वर्सों से आई टीए के छेत्र में अतक परिश्रम कर हजारों गरी बच्चों को सिक्षा की अधिकार कानून का लाव दिलवा चुके दिलवा चुके सर बधाईयां बहुत बहुत आपके लिए थैंक्यू कॉंग्रेट्स सर थैंक्यू सो मद चलिए ओफिस में चलकर बात करते हैं सर आपको ये लक्षपराप करने में कठाईयां ये अर्चन है तो बहुत आई होंगी ये तो आपकी और मेरी जिम्मेदारी है जिसे हमें मिलकर पूरी करना है सर जिम्मेदारी तो हर अधिकारी की होती है पर इसके बारे में आप क्या कहिए अधिकारी की जिम्मेदारी तो है ही साथ में हर नागरिक की भी जिम्मेदारी है अधिकारी और नागरिक दोनों ही मिलकर समर्थ भारत का निर्मार कर सके किसी भी समाज की उन्नती उसकी सिक्षा पर निर्भर होती है और जब समार सिक्षित होगा तो दे सुन्नती करेगा इसलिए सिक्षा हर वेक्ती और बच्चे की मूल आवशकता है इसलिए सिक्षा का अधिकार मिलना हर वेक्ती को आवश्यक है मैं आपको एक ऐसी घटना सुनाता हूँ जिसने किसी के जीवन पूर्ण रूप से बदन दिया ये चंदू है इसका आप कोई नहीं पड़ाई करने की उम्र में ये कबाड़ा बीन कर अपना पेट भर रहा है हसने खेलने की उम्र में इसकी आँखों में आशू है और पेट में भूख चल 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 दू बबबर की तु कार में दो लाएक तुम लोग जाओ मैं आता हूँ हाँ भोल भाई चार कुलो प्लास्टिक ले इदर आओ हाँ चंदू तेरा क्या इसाब है लेको बबन भाई हाँ दो क्लो लोहा तीन क्लो प्लास्टिक एक क्लो जर्मन देख भाई तेरे हुए दो क्लो लोहा साथ के हिसाब से और तीन क्लो प्लास्टिक चार के हिसाब से और एक क्लो जर्मन तीस के हिसाब से पैसे हुए तेरे कुल 46 रुपे ठीक है बबन भाई जरा गोर से देखो 56 होंगे 14 का लोग 12 का प्लास्टिंग और 30 का जर्मन हो है ना चपन हाँ हाँ 56 ही तो है बबन भाई इस साब में कोई माद नहीं दे सकता जे बात तो है चंदू दिमाग तो तेरा बहुत तेज है बबन भाई ये औरो में भी चोड़ा लगाना चोड़ाना कितनी मेनद करते है बिचारे अबे तेरा हिसाब तो बरावर है ना दूसरों से तुझे क्या है तो गरी बबन भाई इनका हिस्सा क्या खाना चलता हो हाँ हाँ ठीक है चल हुआ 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 है हुआ है हुआ है देफीक से एक रख बंद करने आया है क्या और करिये क्या है भाईया मैं चोड़नी हुआ मैं भी पढ़ना चिता था हूं लड़ी यां से बड़ा आया हुआ हुआ है पिम्ने पाई हड़ यहां से पढ़ना आए पढ़ाई गर के नहीं कलेक्टर बन जाएगा तुँ पढ़ाई करेगा पढ़ाई गरीबों काम नहीं है जा कहीं जाके चोकीदारी कर रोटी खाने मिलेगी आरी गहीं गहीं कि दोन is भोटारी करेख समय आरील आरुमटativo गरीघेट मौर्मट इन सहाजरों को काम मिलेगी खाने जाएगा अखाएगारी करेक्टर रेरी गले करेक्टर करेड़ के गरीफ़ां आरी खाने जाले करेक्टर भीडिक पान, इन नहीं हाटाना घ् Abg. ऑम, मौर्टरन जा चांस प हाहाँ हाहा ले लो अड़ी अशेट पढ़ना है पढ़ाईगर के नहीं कर्ड़क्टर बन जाएगा तुषेड के नहीं कर्ड़क्टर बन जाएगा है तेरी हिसाब तु बरावरा है到 कि दूश्रों से तु ज grands कि दूश्रोंлаг तुझे कर्ड़ाईगर के तुषेड है तुषेड के दू जिह कर्ड़क्टर बन जाएगा तुषेड के धन दूश्रों क्यों में खुद्धार, खैरियत तो है। फिर आँखों में आचू क्यों? क्या नाम है आपका? चन्दू बड़ा प्यारा नाम है चन्दू, बताओ तो का बात? उसने मुझे दख्का दिया और विकारी भी का किसने? स्कूल की चोकिदार में क्यो? मैंने उससे कहा मुझे पढ़ना, तो दख्का देकर गिरा दिया, बोला विकारी पढ़ते नहीं नो, नो, ऐसा कभी नहीं के तुम विकारी नहीं हो, तुम्हारे माबाद क्या करते हैं? नहीं है, एक एक्सिडेंट है ओ, और भाई बहर? कोई नहीं है अरे तो रहते कहा हो? बसस्टेंट और रिवेस्टेश हो अच्छा चन्वी, एक बार बताओ क्या? उस स्कूल में पढ़ोगे क्या? उस स्कूल में, वहां तो अमीर बच्चे बढ़ते हैं न? हाँ, उस्सी स्कूल, उस्सी स्कूल में बदखुदार कों पढ़े रहे हैं मुझे? मेरा तो कोई नहीं है नो, नो, ऐसा कभी नहीं केना जिसका कोई नहीं, उसका वो है हम पढ़ाएंगे बदखुदार चलो चन्डू, एक जगा चलते हैं कहां? उस्सी स्कूल में वहां तो चोकी दार है, फिर भगा देगा आओ, तो बदखुदार देखते हैं कैसे भगाता है आओ, बदखुदार याद, हमें तो भूख लगी है, एक तो तकी है, वोजराद आओ, चन्डू लाओ, याद, एक दुक्त किया, प्रेभी लाओ, लो खाओ, खाओ, खाओ खाओ पाओ, भाप हमें आप है पाओ तहो, पाओ प्रणाम गुरू जी नमस्कार खुछ रहो आज अचानक कैसे आनोगो गुरू जी गुरू जी तेरा सौवाग गया क्या आपके कदोविस विद्याले में पड़े क्या लेंगे चाए काफी नहीं या चाए नहीं आज एक जरूरी काम से तुम्हारे पास आया हूँ जी तेंद्र जी बताए ये चंडू है ये बढ़ना चाहता है गुरू जी बताईए मैं इसमें किस तरह आपकी मदद कर सकता हूँ इसका दाखिला तुमारे स्कूल में होना है मगर गुरू जी सेशन तो आदा निकल गया है जो भी हो मगर इसका एडमिशन तो करो गुरू जी आप समझ नहीं रहे मना तो नहीं करूँगा लेकिन और बच्चों का आदे से ज़्यादा कोर्श हो गया है ये कबर नहीं कर सकेगा जरूर करेगा तुम जेसे होना हाथ साथ का गुरू हूँप बर खुरदार मेरा दिल केता है कर लेगा आप कह रहे हैं तो करना ही पड़ेगा भले ये एड्मिशन फुल क्यों ना हो गया हूँ शुक्रिया गुरू जी शुक्रिया कहकर शर्मेंदा ना करें आपके द्वारा दी गई सिच्चा ही मुझे दूसरों की मदद करनी की प्रेड़ना देती है अले भाई हम तो मात्यम है सब मर्ज़ी उसकी होती है एक एड्मिशन फॉर्म लाओ माइडियो चल दो तुम कल से इसकूला रशू करो वा भाई जितेंद तुमने हमारा बड़ा काम कर दिया अरे गुरू जी ऐसा ना कहें यह तो मेरी जिम्मेदारी है गुरू जी इसके गाजियन में किसका नाम लिखू बन खुर्दा नूरलातर लिख़़ो सर हाँ हम माता पिता गाजियन सब हमारा ही नाम लिख़़ो गुरू जी अब मैं समझ गया बच्चे में कुस्त तो बात है हाँ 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 बन गा के पड़ुदा बेता हाँ हाँ जी अजी तो बन जाएग तो बन जाएगा वे तेरा हिसाब तो बरावर है ना, उचरों से तुझी क्या? अवे तेरा हिसाब तो बरावर है ना, वो देखो हमारा बेटा आ गया तुम्हारे रिजल्ट का क्या हुआ अब फुर्दार है माम में क्लास भी फॉस्ट आया हुआ तुम्हे नूर का नाम रोचन कर दिया बेठा मा खूपड़ फिर चंदू खूपड़ शरम चंदू का क्या हुआ वो चंदू चंदरकान सांडल आपके सामने बेठा मुझे तो कोई मिल गया था पर औरों को भी तो कोई मिल है यही भावना मुझे प्रेवित करती है और आज तो धारा 21 के अंतरगत राइट टू एजूकेशन एक सरकार द्वारा चलाया जा रहा है जिसमें हर गरीब बच्चे को निसुल्क सिक्षा का प्रावधान है फिर हम सम नागरिकों का भी करतव है कि हम देश के प्रतेक बच्चे को सिक्षित करने में अपना योगदान दे क्योंकि जब हर बच्चा पढ़ेगा तभी देश बढ़ेगा हलो कौन बोलो बेटी मेरा कोई नहीं है मैं पढ़ना चाती हूँ बेटी आपका पता बताओ मैं खोदा आता हूँ नजाने ऐसे कितने चंदू जिने जरूरत है हमारी शिक्षा का अधिकार सिर्फ कानून नहीं समबेदना है सिर्फ कानून होना ही जरूरी नहीं जरूरत है समबेदना की हमारी समबेदना किसी गरीब बच्चे की साहता बन जाती है वब्द का थपेड़ा कब किसे कहां पहुचा दे कब किस दुख का सामना किसे करना पड़े कब कोई पीछे छूट जाए और कब कोई आगे निकल जाए कहीं जरूरत है समबेदना की कहीं जरूरत है साहता की कर दो जरूरत है समब जरूरत है साहता की